फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Komal's Kitchen में। अभी क्वारंटाइन पीरियड चल रहा है तो मैंने कहा घर के सामानों से एक अच्छी सी डिश बना दी जाए। तो मैंने आज आपके लिए बनाई है Pudding, caramel pudding है। ये थोड़ी सी डिफरेंट है और बहुत स्मूथ रहती है। इसे आप अपने घर पे बनाइएगा और अपने एक्सपीरियंस कोमल के साथ आप शेयर कीजिएगा। मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया है, उसमें 1 कप मैं छोटा वाला शक्कर डाल दे रही हूँ और इसे ऐसे ही 2 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि वो नीचे से गर्म होकर खुद से वो कैरेमल लगने लगेगा। ये देखिए, आप ये देख सकते हैं मेरी मेल्ट होना शुरू हो गया है शक्कर। ये देखिए, आप देख रहे हैं शक्कर का हमारा कलर चेंज होना शुरू हो गया है और ये ब्राउन होना शुरू हो गई है। और जैसे ही हमारा ये कैरेमल बन जाएगा तो उससे पहले आपको केक का जो मोल्ड होता है, कोई भी गोल मोल्ड ले सकते हैं, वो मोल्ड की आप तैयारी करके रखिएगा। जैसे कैरेमल बनेगा हमें पहले मोल्ड में डाल के उसे सेट करना होगा, तो इसलिए मैं इसे कंटिन्यू इसे चलाती रह रही, नहीं तो ये चिपक जाएगा और ज़्यादा डार्क कलर हो जाएगा। हमें ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, ये हल्का ब्राउन ही हमें करना है। आप देखिए इसका कलर कितने अच्छे से चेंज हो रहा है। इसमें कुछ भी नीचे नहीं लगाना है, खाली बर्तन गर्म करके उसमें शक्कर डाल देना है, ना पानी डालना है ना कुछ डालना है। ये देखिए, आप देख रहे हैं कि मेरी शक्कर की जो है पॉट में वो पूरा मेल्ट हो चुका है और मेरी कैरामल बन के तैयार हो गई है। आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी आप देख ही सकते हैं कि कितनी अच्छी है। हमें फ्लेम ऑफ कर देना है। ये देखिए, मैंने मोल्ड की तैयारी करके रखी थी और मैंने मोल्ड में ये डाल दिया है कैरामल। कैरामल डालने के बाद इस मोल्ड से हमें फैला देना है अच्छे से। अच्छे से इसको फैला दीजिएगा ताकि चारों तरफ से ये अच्छे से फैल जाए। जब तक हम custard बनाएंगे जब तक ही हमारे मोल्ड का जो कैरामल है वो ठंडा हो जाएगा, रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा। ये देखिए ना, मैंने बड़ी साइज की 6 ब्रेड ले ली है और उसके चारों तरफ मैंने कोने उतार दिया है। इसके छोटे छोटे टुकड़े काट के और हमें मिक्सी में ग्राइंड करना है। ये देखिए, मैंने आधी कटोरी दूध लिया है, उसमें मुझे 4 चम्मच custard मिला देना है। चम्मच की साइज आप कुछ भी ले सकते हैं। और 1.5 कटोरी दूध मैंने उबलने के लिए रख दिया है। ये देखिए, इसे दूध में अच्छे से घोल दीजिएगा ताकि इसके जो सारे लम्स हैं वो ख़त्म हो जाए। ये देखिए, मैंने 1.5 कप दूध यानी आधा लीटर मैंने दूध लिया है। उसमें मैं अपने स्वाद हिसाब से शक्कर डाल दे रही हूँ।
ये देखिए, इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। और हमने ये जो custard घोला था उसे धीरे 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 डालते जाना है इस कढ़ाई पे, और एक हाथ से चलाते जाना और एक हाथ से हमें डालते जाना है। ये देखिए, मैंने जो custard था इसमें डाल दिया है और शक्कर भी हमारी घुल गई है और ये गाढ़ी वाली कंसिस्टेंसी पे आ गया है हमारा। अब हम ये देखिए, हमारी जो custard है वो गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें एक एक चम्मच जो हमारा ब्रेड क्रम्स है इसमें डालते जाएंगे और कंटिन्यू इसमें चलाते जाएंगे। रुकिएगा नहीं, धीरे धीरे डालते जाइएगा और चलाते जाइएगा। आप देख रहे हैं हमारा जो घोल है वो गाढ़ा होता जा रहा है। और ऐसे करके पूरे ब्रेड क्रम्स हमें खत्म कर देना है। ये देखिए, जब मैंने ब्रेड क्रम्स डालती जा रही हूँ तो हमारा जो घोल है वो गाढ़ा होता जा रहा है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई। इसमें 2-3 चम्मच हमारा ब्रेड क्रम्स और बचा हुआ है, हमें उस सबको डाल देना है एक साथ और फिर अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए, अभी हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है और हमें मोल्ड में डाल देना है इसको गरम गरम ही, ताकि वो सेट हो जाए अच्छे से। ये देखिए, रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। अब जो हमारा गरम गरम घोल है इसके अंदर हमें डाल देना है। पूरा अच्छे से डालने के बाद इसे सेट कर दीजिएगा टैप करके। ये देखिए, मैंने जो घोल है उसे टैप करती जा रही हूँ, ये अच्छे से टैप हो गया है। ये देखिए, ये मोल्ड मेरा तैयार हो चुका है। अब इसे फॉइल से हमें रैप कर देना है। आपके पास फॉइल नहीं है तो आप क्लीन रैप से भी कर सकते हैं, लेकिन क्लीन रैप कभी कभी स्टीम में पिघल जाता है, तो आप इसे बटर पेपर से भी रैप कर सकते हैं। कोशिश कीजिएगा इसको फॉइल से ही रैप करने के लिए, ताकि ये हिले ना हमारा मोल्ड। और मैंने एक बर्तन में गर्म पानी करने के लिए रख दिया है। ये देखिए, मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है, उसके अंदर मैंने एक प्लेट रख दिया है। अब जो ये हमारा पार्ट है इसे हम अंदर डाल देंगे और इसे ढक्कन लगा के 20 मिनट तक हमें स्टीम पे पकाना है। 20 मिनट हो चुका है। मैं इसे ढक्कन को हटा के और आप इसे रूम टेम्परेचर के लिए 2 घंटे के लिए रख दूंगी। देखिए, 2 घंटे हो चुके हैं। मैं आपको धीरे धीरे खोल के दिखा रही हूँ कि इसकी क्या कंडीशन है। आप देख सकते हैं। ये देखिए, मेरी caramel pudding बन के तैयार हो गई है। मैं इसे आपको काट के दिखा रही हूँ कि कैसी दिख रही है।
आप देख सकते हैं ये मेरी Pudding कितनी अच्छी बनी है। इसे आप अपने घर पे बनाइएगा और बताइएगा कैसी लगी। Komal's Kitchen को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द नए वीडियो आप तक मैं पहुंचा सकूं।